हेलो नमस्कार जी, आप सभी का YouTube channel education knowledge TV पर हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे आप सभी? आप सभी के लिए एक बार फिर से बड़ी खुशखबरी लेके आए भाई। इकतीस जनवरी आज हो चुकी है और सुबह सुबह ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने आपको बहुत ही बड़ा तोहफा दिया है। जी हाँ, देर रात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बहुत ही बड़ी मीटिंग ख़त्म हुई है। बहुत ही बड़ी मीटिंग चली हुई थी। मीटिंग में बहुत ही बड़े बड़े फैसले लिए गए हैं, जिसमें 50 करोड़ से ज़्यादा गरीब परिवारों को बहुत बड़ी राहत की खबर आई हुई है। उनको बहुत ही बड़ी सौगात दी गई है देर रात। आज आपको मैं बताऊंगा क्या क्या खुशखबरी आई हुई है। चार हज़ार रुपये आपको किस प्रकार से हर महीने बिल्कुल फ्री में मिलने वाले हैं, ये भी आप इसी वीडियो के माध्यम से जानेंगे। अगर आप एक महिला हैं तो भाई महिलाओं को अब किस प्रकार से मोदी सरकार पचास हज़ार रुपये बिल्कुल फ्री में उपलब्ध करवाने का प्रयास कर रही है। वहीं अगर आप एक छात्र हैं, दसवीं या फिर बारहवीं कक्षा में पढ़ाई कर रहे हैं, 2024 में बोर्ड की परीक्षाएं देने वाले हैं, तो आप सभी के लिए किस प्रकार राहत की खबर आई है। आपको बिना परीक्षा के भी पास किया जा सकता है। उसके साथ साथ बीपीएल राशन कार्ड पर मोदी सरकार ने एक नया कानून लेके आई है, जिससे फर्जी राशन कार्ड पर रोक लगेगी। उसके साथ साथ हम आयुष्मान भारत कार्ड की बात करेंगे इस वीडियो में। आयुष्मान भारत कार्ड पर मोदी सरकार ने 10 लाख रुपए बढ़ाने का फैसला लिया है। सभी जानकारी जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो को देखेंगे अंत तक, वीडियो को लाइक नहीं करें तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को करेंगे सब्सक्राइब। अपने गांव, शहर, राज्य का नाम मुझे कमेंट करके बताएंगे कहां से वीडियो देख रहे हैं, ताकि आपके गांव, शहर, राज्य से जुड़ी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। आप सभी को मैं सबसे बड़ी इन्फॉर्मेशन बता दूं, मोदी सरकार की जैसे मीटिंग खत्म हुई, 50 करोड़ से ज़्यादा लोगों को बहुत बड़ी राहत दे दी है। जी हाँ, 2021 में मोदी सरकार ने ई श्रम कार्ड को लॉन्च किया था। आप सभी जानते हैं ई श्रम कार्ड उन मजदूरों का बनाया जाता है जो कि दिहाड़ी मजदूरी करते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा कर के रहते हैं। लेकिन ई श्रम कार्ड भी काफ़ी ज़्यादा तादाद में बना दिए गए थे। तकरीबन हम बात करें तो 50 करोड़ से ज़्यादा लोगों ने ई श्रम कार्ड अभी देश में बना रखा है। और भी ज़्यादा संख्या होने की वजह से मोदी सरकार ने ई श्रम कार्ड पर अभी भी किसी प्रकार का लाभ नहीं दिया था। लेकिन आप सभी को मैं बता दूं, मोदी सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए कहा है कि इस बार ई श्रम कार्ड पर मोदी सरकार आपको लाभ देगी। लोकसभा चुनाव 2024 को ध्यान में रखते हुए मोदी सरकार ई श्रम कार्ड पर चार चार हज़ार रुपये तक आपको हर महीने जारी कर सकती है। जी हाँ, आपको मैं बता दूं, जो दिहाड़ी मजदूरी करते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा कर के रहते हैं, और भाई उनकी कई तो दिन ऐसे निकलते हैं कि उनकी दिहाड़ी मजदूरी भी नहीं लग पाती है। अब उसको कुछ राहत देने के लिए मोदी सरकार उनको चार चार हज़ार रुपये हर महीने दे सकती है। इस पर पूरा पूरा विचार चल रहा है भाई। मैं आपको बता दूं, इसके लिए आपको आवेदन करने की ज़रूरत पड़ेगी या फिर मोदी सरकार खुद आपको देगी। तो मैं आपको बता दूं, जिस प्रकार से आपका आधार कार्ड से ई श्रम कार्ड लिंक है और आपका आधार कार्ड आपके बैंक अकाउंट से लिंक है, अगर नहीं है तो भाई बैंक अकाउंट से आप अपने आधार कार्ड को ज़रूर लिंक करके रखें, क्योंकि सरकार डीबीटी के माध्यम से आपके जो पैसे हैं वो ट्रांसफ़र करती है, यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र। या मैं आपको बता दूं, सीधे तौर पर बैंक अकाउंट में आपके जो पैसे हैं वो मोदी सरकार डालने का काम करती है। अगर आपका आधार कार्ड आपके बैंक से लिंक नहीं होगा तो आपको ये जो पैसा है ये मिल ही नहीं पाएगा, तो ज़रूर करवा लें। उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, अगली बड़ी खबर आ रही है महिलाओं के लिए। महिलाओं को पचास हज़ार रुपये की जो राशि है वो बिल्कुल मुफ्त में किस प्रकार मिल रही है। जी हाँ, आपको बता दूं, मोदी सरकार आज से एक फॉर्म ओपन करने जा रही है जिसमें गाय भैंस पालने के शौकीन जितनी भी महिलाएं हैं जो गांव में रहती हैं उन सभी के लिए खुशखबरी। आपको मैं बता दूं, वो अब अस्सी हज़ार रुपये सरकार से ले सकती, जिसमें तीस हज़ार रुपये तक की जो छूट है वो महिलाओं को इस योजना में मिलनी शुरू कर दी जाएगी। मोदी सरकार इस पर पूरा पूरा फोकस कर रही है। लोकसभा चुनाव 2024 को देखते हुए मोदी सरकार प्रत्येक उस महिला को मालामाल करने वाली है, लखपति दीदी बनाने वाली है जो महिला बिल्कुल गरीब है। आपको मैं बता दूं, जितनी भी देश में महिलाएं हैं उन सभी के कल्याण के लिए मोदी सरकार लगातार प्रयास कर रही है। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, अगर कोई दसवीं और बारहवीं कक्षा में इस बार पढ़ाई कर रहे हैं और भाई इस बार बोर्ड की परीक्षाएं देने वाले हैं, ध्यान दीजिएगा, बोर्ड की परीक्षाएं देने वाले हैं। इस बार फरवरी से बोर्ड की परीक्षा शुरू होकर के अप्रैल तक चलने वाले हैं। भिन्न भिन्न बोर्डों की, चाहे सीबीएसई बोर्ड की बात करें, उत्तर प्रदेश बोर्ड की बात करें, बिहार बोर्ड की बात करें, तो सभी की परीक्षाएँ जो है वो चल रही है और चलने वाली है। आपको मैं बता दूँ, अगर इस बार मोदी सरकार ने एक साफ निर्देश जारी किए हैं सभी बोर्डों को कि एक महीने के अंदर अंदर तो भाई उनका जो रिजल्ट्स है वो बोर्ड का जो है वो बोर्ड्स निकालें, यानी कि एक महीने के अंदर सभी बोर्डों का रिजल्ट जारी हो जाएगा जैसे उनकी परीक्षाएं खत्म होंगी। अगर कोई स्टूडेंट कई एक विषय में अगर फेल भी हो जाता है, अगर एक या दो नंबर से फेल होता है तो उसको एक या दो नंबर दे दिए जाएँ और उसको तुरंत से पास कर दिया जाए। वहीं मैं आपको बता दूं, अगर एक विषय में कोई छात्र फेल हो जाता है तो उसका जो एग्ज़ाम है वो पंद्रह दिन के अंदर अंदर मोदी सरकार उस बोर्ड को निर्देश जारी है कि वो बोर्ड पंद्रह दिन के अंदर उनका एग्जाम ले और उसका रिजल्ट्स भी पंद्रह दिन के अंदर, यानी कि एक महीने के अंदर अंदर उनको दोबारा से मौका दिया जाए अगली कक्षा में बैठने का। बहुत बड़ी राहत की खबर है भाई छात्रों के लिए भी। अगली बड़ी खबर की बात करेंगे, सरकार ने एक और बड़ा फैसला लेते हुए राशन कार्ड पर बड़ा अपडेट निकाला है भाई। फर्जी राशन कार्ड पर एकदम से रोक लगा दी है। आज अंतिम तिथि है आधार कार्ड को अपने राशन कार्ड से लिंक करवाने की, तो आज ज़रूर लिंक करवा लें। फर्जी राशन कार्ड के जरिए बहुत से करोड़ों लोग ऐसे हैं जो कि भाई अमीर होने के बावजूद गरीब बने बैठे हैं और गरीबों का जो हक है वो खा रहे हैं। आपको मैं बता दूं, गरीबों का जो हक है ये अमीर परिवार खा रहे हैं और गरीबों को जितनी राहत मिलनी चाहिए उतनी राहत मिल नहीं पा रही थी। अब मोदी सरकार ने एक आदेश जारी करते हुए कहा है कि अपने राशन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करवा लें। बहुत से ऐसे फर्जी राशन कार्ड पाए गए थे, उनका अब पता चल रहा है, उनका सभी का निरस्त कर दिया जाएगा। उसके बाद और नई प्रकार की जो सामग्री है वो भी आपकी फरवरी के माह में शुरू कर दी जाएगी, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो बेनिफिट है वो गरीब परिवारों को मिल पाए। वहीं मैं आपको बता दूं, एक और अगली बड़ी खबर आ रही है। सरकार ने एक और बड़ा फैसला लेते हुए कहा है कि आने वाले दिनों में यानी कि फरवरी के महीने में आपको जो बिजली है उसमें काफ़ी ज़्यादा कटौती देखने को मिलेगी। जी हाँ, बिल जो है उसमें कटौती देखने को मिलेगी और बिजली जो है वो पूरी मिलेगी। यानी कि गांव में भी अब 24 घंटे आपको बिजली पूरी मिलेगी, वह बिल है उसमें कटौती आपको देखने को मिलेगी। जितने भी गरीब परिवार हैं जिनकी पारिवारिक वार्षिक आय 2 लाख रुपए से कम है, उनके जो बिजली बिल है वो आधे या फिर नाम मात्र के ही रह जाएंगे। जी हाँ, उसके बाद मैं आपको बता दूं, सूर्योदय योजना के तहत मोदी सरकार फरवरी में आपको एक एक सोलर पैनल भी बांटने वाली है, क्योंकि जय श्री राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन यानी कि 22 जनवरी को मोदी सरकार ने बहुत ही ज़बरदस्त ऐलान करते हुए कहा था कि हम गरीब परिवारों को एक एक, जी हाँ, सोलर पैनल देंगे, ताकि वे अपने घरों पर अपनी छतों पर सोलर पैनल लगवाएं और भाई अपनी जितनी भी बिजली है वो खुद ही बनाएं और खुद ही यूज करें। सरकार का कोई इसमें लेना देना नहीं रहेगा, यानी कि सरकार को ना तो इसमें पैसा देना आपको ना कुछ देना, यानी कि सोलर पैनल आपके घर पर बिल्कुल मुफ्त में मोदी सरकार लगाने का विचार कर रही है। इसके लिए फॉर्म भरवाए जाएंगे भी जल्द। इनकी उम्मीद जताई जा रही है कि 1 फरवरी से जो फॉर्म है ये निकाल दी जाएँ और आपको इसकी पूरा पूरा जो लाभ है वो मोदी सरकार दे दे। जैसे ही फॉर्म निकलेंगे सबसे पहले मैं आपको वीडियो बना करके बता दूंगा कि फॉर्म निकल चुके हैं, आप फॉर्म का आवेदन कर लें। आगे भी काफ़ी सारी क्रांतिकारी योजनाएं मोदी सरकार लेके आएगी, चाहे आपकी राज्य सरकार लेके आए चाहे केंद्र सरकार लेके आए, सबसे पहले आपको उसकी वीडियो मिल जाए। आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लिंक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।